बता दें, मुंबई के दादर स्थित ऐतिहासिक शिवाजी पार्क में जनसभा को संबोधित करते हुए महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने एकनाथ शिंदे पर तीखा हमला बोला। ठाकरे ने शिंदे को देशद्रोही कहा। ठाकरे ने सभा में कहा कि ये गद्दी उनके शिवसैनिकों की नहीं है। उन्होंने कहा कि भाजपा ने जो किया वो सही नहीं किया। उद्धव ने कहा कि भाजपा ने मेरी पीठ में छुरा घोंपा और उसे सबक सिखाने के लिए मैंने कांग्रेस और राकांपा के साथ गठबंधन किया। शिवसेना प्रमुख ने कहा, शिवसैनिकों को धमकाने का काम शुरू हो गया है, लेकिन अगर आप शिवसैनिकों के साथ अन्याय करेंगे तो वे इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि इस बार का रावण अलग है। वहीं उद्धव ठाकरे ने कहा कि इस बार का रावण 50 खोखे वाला है। विधायकों को पाला बदलने के लिए 50 करोड़ रुपए की कथित पेशकश का जिक्र करते हुए उद्धव ने कहा, इस साल का रावण अलग है। रावण के 10 सिर हुआ करते थे, लेकिन इस रावण के पास 50 हैं। उन्होंने समर्थकों का आभार जताते हुए कहा, शिवसेना का क्या होगा? यहाँ की भीड़ को देखकर अब सवाल यह है कि देशद्रोहियों का क्या होगा? सब इकट्ठे हो गए हैं। हर साल की तरह इस बार भी रावण जलेगा, लेकिन इस बार का रावण अलग है। ठाकरे ने आगे कहा कि यहाँ एक व्यक्ति पैसा लेकर नहीं आया है, ये वफादार सैनिक है। हर साल की तरह रावण दहन होगा, लेकिन इस बार हमारे पास अलग-अलग रावण है। रावण के 10 सिर हैं, लेकिन यह रावण शिंदे के पास 50 हैं। मुखिया नहीं है, लेकिन वे खोक हैं। वहीं दशहरा के मौके पर ऐतिहासिक शिवाजी पार्क में आयोजित मेला रैली में उद्धव ठाकरे ने एकनाथ शिंदे पर निशाना साधते हुए कहा कि कटप्पा को जनता नहीं माफ करने वाली है। उन्होंने कहा कि शिवसैनिकों की गद्दी पर सिर्फ एक शिवसैनिक का ही अधिकार रहने वाला है। ठाकरे ने कहा कि गद्दारों को गद्दार ही कहा जाएगा, ये बात सभी को पता होनी चाहिए। शिवसेना की गद्दी मेरे शिवसैनिकों की है। उद्धव ने शिंदे पर बड़ा प्रहार करते हुए आगे कहा कि ये लोग शिवसेना का नाम चुराने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये लोग सिर्फ कुछ समय के लिए ही कुर्सी पर रहने वाले हैं, इनका कोई भविष्य नहीं है। मैं हिंदू हूं, किसी को भी डराने की जरूरत नहीं है, झुकने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा, मेरा नाम सिर्फ उद्धव ठाकरे ही नहीं बल्कि मैं उद्धव बाला साहेब ठाकरे हूं। उद्धव ठाकरे ने कहा कि उन्हें भाजपा से हिंदुत्व सीखने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा, सिर्फ इसलिए कि हमने बीजेपी के साथ गठबंधन तोड़ दिया है, इसका मतलब यह नहीं है कि हमने हिंदुत्व छोड़ दिया है। मैं आज भी एक हिंदू हूं और हमेशा हिंदू रहूंगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि वह जन्मदिन पर पाकिस्तान के पीएम नवाज शरीफ से मिलने गए थे। ठाकरे ने कहा, हमें उनसे हिंदुत्व सीखने की जरूरत नहीं है जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर सिर झुकाने पाकिस्तान जाता है।